आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स के पेपर उतने अच्छे नहीं गए होंगे। लाइक कोई स्टूडेंट का हो सकता है एक दो पेपर फिजिक्स केमिस्ट्री का अच्छा गया होगा, मैथमेटिक्स का अच्छा नहीं गया होगा। हर साल सीईटी सेल जो है mht cet exam conduct होने से पहले एक इन्फॉर्मेशन ब्रोचर प्रोवाइड करता है, जहाँ पे एडमिशन से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन वो प्रोवाइड करते हैं। अगर 40 डेज में अच्छे से प्रिपेयर करते हो तो डेफिनेटली आप अच्छे कॉलेज में जाओगे। लेकिन ये देखो इन्फॉर्मेशन ब्रोचर मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, यहाँ पे आप Eligibility Criteria सारी चीजें यहाँ पे आप रीड कर सकते हो। So hi everyone, this is Sameer. आज इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स का जो मेजर डाउट है Grouping Criteria को लेके, वो सारे डाउट्स मैं आज इस वीडियो में Clear करने वाला हूँ और बहुत ही सिंपल वे में आप सभी स्टूडेंट्स को मैं समझाने वाला हूँ कि Grouping Criteria क्या है और इसको कैसे Clear कर सकते हो और mht cet की Eligibility Criteria क्या है। जो 2024 में इंफॉर्मेशन ब्राउचर जो सीईटी सेल वालों ने प्रोवाइड किया है उसके अंदर आप सभी स्टूडेंट्स की Eligibility Criteria क्या है वो भी हम लोग देखने वाले हैं और काफ़ी सिंपल वे में आप सभी स्टूडेंट्स को मैं समझाने वाला हूँ कि ग्रुपिंग आप कैसे Clear कर सकते हो। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के पेपर उतने अच्छे नहीं गए होंगे। लाइक कोई स्टूडेंट का हो सकता है एक दो पेपर फिजिक्स केमिस्ट्री का अच्छा गया होगा, मैथमेटिक्स का अच्छा नहीं गया होगा, या फिर केमिस्ट्री का पेपर आपका अच्छा नहीं गया होगा, या फिर फिजिक्स का पेपर अच्छा नहीं गया होगा। उसमें आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि अगर भैया मेरा ग्रुप नहीं Clear हो गया तो मैं सीईटी का एग्ज़ाम दे सकता हूँ या दे सकती हूँ या नहीं। इसमें से आप बहुत सारे स्टूडेंट्स के ये डाउट होंगे और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मुझे कॉल आए थे कि भैया ग्रुप नहीं Clear हो रहा है तो क्या करूँ। तो देखो इसके जो ऑप्शंस है मैं आपको बताऊंगा, जो Eligibility Criteria जो है ऑफिशियली जो है वो भी सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले। तो चलो वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो भी स्टूडेंट न्यू है इस चैनल पे, चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि अब से आपको डेली वीडियोस मिलने वाले हैं सीईटी से रिलेटेड। और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बिग सरप्राइज भी जो है बहुत जल्दी मैं लॉन्च करने वाला हूँ, उसका टीजर भी आप सभी स्टूडेंट्स को बहुत जल्द देखने को मिलेगा। काफ़ी एक्साइटेड हूँ मैं सरप्राइज़ के लिए, because वो सरप्राइज जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं इतनी गारंटी दे सकता हूँ कि आपकी mht cet preparation के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ही रखना है आप सभी स्टूडेंट्स को, एंड आपको इस चैनल पे काफ़ी यूजफुल वीडियोस ही मिलने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अभी Grouping Criteria के बारे में आप सभी स्टूडेंट्स को मैं एक, एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको Clear कर दूँ। देखो आप सभी स्टूडेंट्स को तो ये पता होगा कि जनरल कैटेगरी के लिए 45% होता है, एंड जो कास्ट कैटेगरी, जो रिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट होते हैं उनको 40% होता है। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ यहाँ पे आप नोटिस करो, यहाँ पे देखो पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में आपको बोर्ड एग्जाम में जो है 45% चाहिए अगर आप mht cet के थ्रू एडमिशन लेते हो। और अगर आप कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, देखो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अदर स्टेट से हैं जिनके पास caste certificate, caste validity certificate नहीं है। देखो ऐसे कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो ओबीसी, स्पेशली ओबीसी वाले स्टूडेंट्स का क्या सीन होता है कि ओबीसी वाले स्टूडेंट्स के पास कास्ट सर्टिफिकेट होता है, कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट होता है, लेकिन एनसीएल सर्टिफिकेट नहीं होता है। तो वहाँ पे आप ओबीसी क्लेम नहीं कर सकते हो। अगर आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं है ना तो आप कास्ट कैटेगरी में लाई नहीं करोगे, आप जनरल कैटेगरी में ही लाई करोगे। तो अगर आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट है एंड आप कास्ट कैटेगरी में आते हो तो आपको बस 40% चाहिए। अब 45% कितना होता है, 135 मार्क्स। अब ये 135 मार्क्स जो है ना कंबाइंड मार्क्स है, ऐसा नहीं है कि हर एक पेपर में आप मतलब आपको चाहिए 50 मार्क्स चाहिए, 40 मार्क्स चाहिए, ऐसा नहीं है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स को मिला के, कंबाइंड मिला के 135 या फिर 134 भी मार्क्स आपके बन रहे हैं। अगर आपके 134 भी बन रहे हैं तभी भी आप जो है एलिजिबल हो इसके लिए, सीईटी के लिए आप एलिजिबल हो। उसी तरह यहाँ पे 120 के जगह अगर आपके 119 भी आ रहे तब भी आप जो है इसके लिए एलिजिबल हो। अगर आप ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ऐसे कैटेगरी में आते हो, कोई भी कास्ट कैटेगरी में आते हो। अभी रहा सवाल, देखो एक सब्जेक्ट आपका ऑप्शनल होता है, लाइक अगर कोई भी सब्जेक्ट में आपके कम मार्क्स आ रहे हैं तो वो दो सब्जेक्ट जो फिक्स्ड है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले कौन से दो सब्जेक्ट फिक्स्ड है इसमें, देखो यहाँ पे Eligibility Criteria यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है सीईटी सेल वालों की तरफ से। हर साल सीईटी सेल जो है mht cet exam conduct होने से पहले एक इंफॉर्मेशन ब्रोचर प्रोवाइड करता है जहाँ पे एडमिशन से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन वो प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे देखो इंफॉर्मेशन ब्रोचर ने उन लोग ने eligibility conditions and the require for admissions, यहाँ पे बहुत ही सिंपल वे में इन लोग ने एक्सप्लेन किया है। पास्ड एचएससी और equivalent examination with physics and mathematics as a compulsory subject. देखो पीसीएम में फिजिक्स और मैथमेटिक्स के सब, आ, दो सब्जेक्ट को जो है कंपलसरी उनके मार्क्स काउंट किए जाएंगे, फिजिक्स और फिजिक्स एंड आपके मैथमेटिक्स, अगर आप इंजीनियरिंग में एडमिशन ले रहे हो। अब आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है that is chemistry. Chemistry में सपोज अगर आपके कम मार्क्स आ रहे हैं केमिस्ट्री, यहाँ पे सिंपल वे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। लाइक अगर आपका फिजिक्स में अगर आपका आ रहा है 40 मार्क्स, लाइक मैथ्स में आ रहा है आपका 40 मार्क्स, यहाँ पे आपके 80 मार्क्स हो गए, एंड केमिस्ट्री में सपोज आपके आ रहे हैं 30 मार्क्स, तो यहाँ पे टोटल कितना हो रहा है आपका 40, 40 एंड, uh, 30, 110। अगर आपको चाहिए 120 मार्क्स तो यहाँ पे केमिस्ट्री के जगह पे आप दूसरे सब्जेक्ट्स को भी ऐड ऑन कर सकते हो। लाइक अभी देखो केमिस्ट्री में यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी या फिर बायोलॉजी, अब बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं प्लेन सब्जेक्ट्स लेते हैं जिसमें पीसीएमबी होता है। अगर केमिस्ट्री में अगर आपको कम मिलेंगे तो आपके बायोलॉजी के मार्क्स कंसीडर किए जाएंगे। लाइक बायोलॉजी सब्जेक्ट है, देन टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट्स है, कंप्यूटर साइंस है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस है, एग्रीकल्चर और engineering graphics, business studies and, uh, at least obtain 45 marks और एटलीस्ट 40% uh, in case of backward class categories, economically EWS categories and person with PWD category वाले स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो मैं ये जो 120 मार्क्स है कास्ट कैटेगरी वालों के लिए मैंने बताया है। लाइक अभी मैं आपको बताऊं, अगर सपोज आप ओपन कैटेगरी से हो, ओपन कैटेगरी से हो अगर, लाइक फिजिक्स में आपको मिल रहे हैं 40 मार्क्स, मैथ्स में आपको मिल रहे हैं 50 मार्क्स, मैथ्स में अगर आप 50 तक स्कोर कर रहे हो एंड केमिस्ट्री में सपोज आपको उतने मार्क्स नहीं मिल रहे जिससे आपका ग्रुप नहीं Clear हो रहा है, यहाँ पे आपके 90 मार्क्स हो जाते हैं एंड सपोज यहाँ पे आपको मिल रहे हैं 40 मार्क्स, तो यहाँ पे अगर काउंट करोगे तो ये कितना हो रहा है आपका 130 मार्क्स। लेकिन आपको ग्रुप Clear करने के लिए ओपन कैटेगरी वालों के लिए कितने मार्क्स चाहिए, 135 मार्क्स। अगर सपोज आपके केमिस्ट्री में 40 मार्क्स आ रहे हैं तो यहाँ पे आपका बायोलॉजी का मार्क्स कंसीडर हो सकता है अगर आपका बायोलॉजी का सब्जेक्ट है तो, या फिर उसके जगह पे सीएस का मार्क्स भी कंसीडर हो सकता है अगर आपने वो सब्जेक्ट लिया है, या फिर IT का भी मार्क्स यहाँ पे कंसीडर हो सकता है, बिजनेस स्टडी का भी हो सकता है, वोकेशनल टेक्निकल सब्जेक्ट्स का भी यहाँ पे मार्क्स कंसीडर हो सकता है। तो आपके जो दो सब्जेक्ट्स है ये फिक्स्ड रहने वाले हैं एंड बाकी के जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स मैंने बताए हैं जैसे यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है, ये सारे सब्जेक्ट्स अगर है आपके तो वो मार्क्स जो है कंसीडर किया जाएगा एज अ थर्ड सब्जेक्ट। दो सब्जेक्ट्स तो आपके कंपलसरी होने वाले, that is physics and mathematics, and जो थर्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा आपको मार्क्स मिलेंगे वो मार्क्स कंसिडर करके आप एलिजिबल हो सकते हो। अब हो सकता है किसी का पीसीएम का तो पेपर देखो अभी हो चुका है, इसमें से किसी को भी अगर कॉन्फिडेंस है कि मेरा ग्रुप नहीं Clear हो रहा है या फिर किसी को ऐसा डाउट है कि मेरा ग्रुप नहीं Clear हो रहा है, एंड अगर आपके पास इसमें से कोई भी सब्जेक्ट अगर बाकी है एग्जाम का तो इसको यूज़ करो और एटलीस्ट ट्राई करो कि 135 प्लस आपका स्कोर हो सके एंड आप एटलीस्ट एलिजिबल हो जाए। ठीक है, बहुत ही सिंपल वे में मैंने समझाने की कोशिश की है। अगर आ, कोई कैटेगरी वाला स्टूडेंट्स है तो उनको 120 लेके आना है, physics mathematics as a compulsory subjects, and जो थर्ड सब्जेक्ट है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट है, उसके जगह केमिस्ट्री के जगह आप बायोलॉजी यूज़ कर सकते हो, सीएस यूज़ कर सकते हो, IT use कर सकते हो, ये सारे सब्जेक्ट्स आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, देखो mht cet के लिए काफ़ी कम टाइम रह चुका है अभी। mht cet की प्रिपरेशन आपको स्टार्ट करनी चाहिए। अभी आपका देखो एग्जाम जो है 12 को होने वाला है, बायोलॉजी का पेपर होने के बाद डायरेक्टली 12 को होने वाला है, तो उस बीच में आप टारगेट करो एटलीस्ट 10 चैप्टर तो कंप्लीट करो। हर दिन आपको दो-दो चैप्टर्स तो पढ़ने हैं। इसके ऊपर डिटेल वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखो इन्फॉर्मेशन ब्राउचर मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, यहाँ पे आप Eligibility Criteria सारी चीज़ें यहाँ पे आप रीड कर सकते हो। टाइप ए कैंडिडेट क्या होता है, टाइप बी कैंडिडेट कौन होते हैं, टाइप सी, टाइप डी, आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। एडमिशन रिलेटेड प्रोसीजर आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, अभी जैसे mht cet exam को सिर्फ और सिर्फ 40 डेज ही बचे हुए और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर चुके हैं कि लास्ट के 40 डेज में कैसे प्रिपरेशन करनी है। देखो उतना टाइम नहीं है लिटरली, और ये 40 डेज की preparation is very crucial for you. आप अगर 40 डेज में अच्छे से प्रिपेयर करते हो ना तो डेफिनेटली आप अच्छे कॉलेज में जाओगे, लेकिन अगर आप उतने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं करते हो एंड अगर आपको सपोज 90 या फिर बिलो 90 परसेंटाइल आ रहे तो आपको एवरेज कॉलेज ही मिलेगा। और C S I T branch में तो एडमिशन मिलना बहुत ही डिफिकल्ट हो रहा है हर साल, क्योंकि रैंक इंक्रीज होते जा रहे हैं, कॉम्पिटिशन काफ़ी इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो टेक ब्रांच में जाना है तो टारगेट करना है 99 परसेंटाइल ही। तो ये वीडियो आप देख सकते हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और अपनी, अपने अकॉर्डिंग आप अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हो, अपना टाइम टेबल बना सकते हो और उसके अकॉर्डिंग उसको फॉलो कर सकते हो। ठीक है, I hope सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। Eligibility criteria से रिलेटेड कुछ भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, सारे डाउट्स मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। एंड जिसने भी Rising Education का ऐप नहीं डाउनलोड किया, जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे मॉक टेस्ट आप सभी स्टूडेंट्स को प्रोवाइड किए जाएंगे। और अगर आपके कुछ भी डाउट्स होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, सारे डाउट्स हम क्लियर करेंगे। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.